Hello friends, मैं प्रमीला I N D chef में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कच्चे आम की खट्टी मीठी चटनी, जिसे आप पूरी या पराठे किसी के साथ खा सकते हो। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है फ्रेंड्स, इसे स्टोर करके भी आप रख सकते हो। बिना पानी का अगर आप बनाओगे, जूसी वाला बनाओगे तो बहुत स्वादिष्ट लगता है खाने में। एक कच्चे आम से बना है फ्रेंड्स तो ये हमने आम को छील के और साफ़ करके इसे पानी में भिगो के रख लिया था फ्रेंड्स तो इसलिए थोड़ा काला पड़ गया है। अगर ताज़ा बनाओगे तो और भी ये स्वादिष्ट बनेगा। तो इसे हमने छील के धो के साफ़ कर लिया है फ्रेंड्स तो इसे बनाना शुरू करते हैं। तो जब भी आप बनाना तो आप इसे छील के धो के साफ़ करके ही बनाना। और खाने में तो स्वादिष्ट है ही फ्रेंड्स, आम का मौसम चल रहा है, बहुत ही आसान तरीके से आप इसे मार्केट से ले सकते हो। आजकल तो पेड़ों पे भी मिल रहा है बहुत सारा आम गाँव में। तो बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए हमने लिया है कढ़ाई, तो हमने चूल्हे पे रख लिया है फ्रेंड्स, गैस को जला लिया है। तो इसके अंदर डालेंगे सरसों का तेल। तेल को गरम करेंगे तो हमने दो टेबल स्पून तेल लिया है। तेल को अच्छा सा गरम करना है। गरम करने के बाद इसके अंदर कुछ साबुत मसाले डालना है। तो इसमें पहले सबसे ज़रूरी है फ्रेंड्स लहसुन। लहसुन डालने से बहुत ही ये स्वादिष्ट बनता है। तो हमने पहले लहसुन लिया है, कलौंजी लिया है, मेथी लिया है, सौंफ लिया है फ्रेंड्स। इसके अंदर डाल के तड़कने देंगे और जीरा भी लेना है। अच्छे से सुनहरा करने के बाद ये जो कटा हुआ आम है इसके अंदर डाल लेंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसे सॉफ्ट होने तक ढककर हम पकाएँगे। तो इसे चार मिनट तक हम पकाएँगे फ्रेंड्स। सॉफ्ट होने तक गैस का फ्लेम स्लो रखेंगे। ये आधा केजी हमने गुड़ लिया है। गुड़ को क्या करना है, छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ के ले लेना है। तो गुड़ को तोड़ लेते हैं और ढक्कन को खोल के चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स कि ये हमारा आम कैसा है। तो देख पा रहे होंगे कितना सॉफ्ट हो गया है। तो इसे हमने चार मिनट तक अच्छे से पका लिया है। तो इसमें अब डालेंगे कुछ मसाले। तो हल्दी हमने डाला आधा टेबल स्पून, आधा टेबल स्पून गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हम इसमें नमक डाले हैं फ्रेंड्स। तो इसमें टेस्ट के अनुसार नमक थोड़ा सा डालना है, थोड़ा कम ही नमक डालना है। और ये जो आधा के जी गुड़ था हमने तोड़ के डाल दिया है। तो इसे आप बिना पानी का भी बना सकते हो फ्रेंड्स।
और इसे आप साल भर तक स्टोर करके खा सकते हो। अगर थोड़ा जूसी वाला बनाना है तो पानी डालकर बनाओगे फ्रेंड्स, इसमें फ्रिज में रख के आप महीने तक खा सकते हो। तो फ्रेंड, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, फिर हम कवर करके चार मिनट तक इसे गैस का फ्लेम स्लो करते हुए इसे पका लेंगे ताकि इसका गुड़ जो है ना अच्छे से मेल्ट हो जाए आम के अंदर। तो आप देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, ये कितना टेस्टी गुड़ वाला ये बनके तैयार हो गया खट्टा मीठा चटनी। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाना फ्रेंड्स और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना एक गुड़ वाली चटनी आम आम का आपको कैसा लगा। खट्टी मीठी चटनी बनके तैयार है फ्रेंड्स, इसे एक बर्तन में आप निकाल के सर्व कर सकते हो और फ्रिज में रख के आप महीने से दो महीने तक खा सकते हो। तो खाने में बहुत स्वादिष्ट है फ्रेंड्स। अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो।